आज हमने बनाया है पनीर और मटर की सब्जी। काफ़ी टेस्टी सब्जी घर पर कैसे बना सकते हैं आप पनीर और मटर, आप इस वीडियो में आपको पूरा सीख जाएंगे। काफ़ी अच्छे और मुलायम पनीर, मैंने पनीर भी खुद घर पे ही बनाया हूँ। पनीर का भी वीडियो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए काफ़ी सॉफ्ट पनीर है और इसको कैसे मैं रेडी किया हूँ, चलिए मैं आपको पूरा वीडियो में बता रहा हूँ। पनीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम पनीर लिया है। फ्रेश पनीर मैं खुद पे घर पे बनाया हूँ। आप जहाँ से आप बना सकते हैं, नहीं तो आप मार्केट से भी ला सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने पहले एक कढ़ाई गरम किया। कढ़ाई गरम करने के बाद उसमें मैं सरसों का तेल यूज किया हूँ। आप कोई सा भी तेल यूज कर सकते हैं, जो भी आपके यहाँ जो भी अवेलेबल है वो यूज कर सकते हैं।
एक चम्मच नहीं भेली। हाँ, ऐसे लगे। हाँ, देखा लें।
तो मैंने यहाँ पर जैसे तेल यहाँ पर डाल दिया है। तेल डालने के बाद यहाँ पर मैंने देसी घी का 1 चम्मच देसी घी डाल दिया हूँ। अब आप घी डाल देंगे तो इसका जो स्वादिष्ट है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। आप 1 चम्मच कम से कम घी ज़रूर डालें। उसके बाद यहाँ पर जो मैंने पीसेस में टुकड़े कर रखा हूँ जो पनीर, उसको यहाँ पर डाल देंगे। उसको कम से कम 3 से 4 मिनट तक इसको फ्राई करेंगे।
हल्के हल्के पते करें।
जैसे यहाँ पर ये हल्का हल्का ब्राउन होने लगेगा उसी तरह आप थोड़ा देर तक इसको इसी तरह चलाते रहना, आप पलटते रहना, नहीं तो नहीं पलटोगे तो एक साइड क्या होगा, ज़्यादा जल जाएगा। तो आपको ज़्यादा नहीं जलाना, हल्का ब्राउन कर देना है। जैसे यहाँ पर देखिए हल्का ब्राउन होने लगा तो मैं इसको एक प्लेट में इसको सही वैसे ही निकाल देंगे।
ये है पगली है। देखो
सारे को धीरे धीरे एक एक करके दो दो करके जैसे आप मिलाएंगे उसी तरह आप निकाल लेंगे। एक बार में ज़्यादा इसको हलचल नहीं करना, नहीं तो पूरा ही टूट जाएगा। इसलिए उसके बाद ये बचे हुए तेल में यहाँ पर मैंने 4 छोटे प्याज का टुकड़े, उसमें मैं आठ टुकड़े एक एक प्याज में बड़े बड़े साइज़ के टुकड़े कर दिया। उसके बाद मैंने 4 प्याज लिया, उसको टुकड़े टुकड़े करके इसमें तेल में डाल देंगे। उसके बाद थोड़ी देर तक इसको चलाएंगे। चलाने के बाद इसमें जो ये जैसे इसमें पूरा जो हल्का हल्का ब्राउन होने लगेगा प्याज, उससे पहले आपको इसमें क्या करना है, आपको जिसमें एक लहसुन का तिल्ली, मतलब आपको एक लहसुन मतलब वही 4-5 कली लहसुन की और 6-7 हरी मिर्ची को इसे आपको ऐसे सीधा डाल देना है।
लोड देना है।
आपको कुछ भी नहीं करना, मिर्ची को कट भी नहीं करना, क्योंकि आपको बाद में पेस्ट जब बनाओगे तो पूरा वो पेस्ट बन जाएगा। आपको इसी तरह डालने के बाद हल्के हल्के इसी तरह चलाते रहना है। उसके बाद 3 से 4 बड़े साइज़ का टुकड़े टुकड़े टमाटर कर लें, उसको भी सेम इसी इसके बाद ये डाल दें। उसके बाद उसको भी थोड़े देर तक इसी तरह चलाएंगे। उसके बाद इसको भाप के लिए इसको 2 से 3 मिनट तक इसको ढक के रख देंगे। उससे पहले आप थोड़ा यहाँ पर 1 चम्मच मैं नमक डाल देता हूँ, ताकि ये पेस्ट में भी नमक चला जाएगा, तो हमको बाद में ज़्यादा नमक ऐड करने का ज़रूरत नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पर बाद में भी नमक ऐड करना पड़ेगा, लेकिन इसमें आपको मात्र 1 चम्मच ही नमक ऐड करना है। उसके बाद नमक डाल लेंगे।
उसके बाद नमक डालने के बाद थोड़ा देर इसको चलाएंगे। उसके बाद एक इसका जो कढ़ाई के ढक्कन है वो ढक्कन लगाकर इसको 3 से 4 मिनट तक इसको ऐसे ही पके पके हुए रहने दें। 3 से 4 मिनट तक हल्की आंच में इसको पकाना है। 3-4 मिनट के पकाने के बाद इसको ढक्कन हटाएंगे तो यहाँ पर देखिए ये जो मेरा टमाटर है वो काफ़ी सॉफ्ट हो गया और प्याज भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। और इसको क्या करेंगे, इसको एक कढ़ाई को उतार लेंगे। कढ़ाई उतारने के बाद इसको ठंडा होने के बाद इसको मिक्सर में इसको ग्राइंड कर लेंगे। मिक्सर में ग्राइंड करने के बाद उसको साइड में रख देंगे। उसके बाद कढ़ाई को साफ़ कर लेंगे। फिर से उसमें सरसों का तेल आप यहाँ पर 2 से 3 चम्मच छोटे चम्मच ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें एक आधे चम्मच इसमें यहाँ पर जीरा ऐड करेंगे। उसके बाद 2 तेज पत्ता ऐड करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा दालचीनी, इलायची और 2 लौंग यहाँ पर ऐड कर देंगे। उसके बाद थोड़ी देर चलाएंगे।
हल्दी।
उसके बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर मैंने लाल मिर्च का यहाँ पर पेस्ट में यूज किया हूँ 2-1 चम्मच। आप चाहे तो लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने 1 चम्मच हल्दी का पाउडर डाला है। यहाँ पर मैंने पाउडर नहीं ऐड किया हूँ, पाउडर की जगह यहाँ पर पेस्ट बना के ऐड किया हूँ। मिर्ची का आप पाउडर भी यूज कर सकते हैं, मिर्ची यूज कर सकते हैं।
सब मिले ना?
पहले तो पेस्ट में मैंने 1 चम्मच नमक डाला था, यहाँ पर भी 1 चम्मच डाल दिया हूँ ताकि सालन में बराबर हो जाएगा।
दे।
उसके बाद बाद में आप टेस्ट भी कर सकते हैं, अगर आपको नमक कम लगे तो बाद में भी आप ऐड कर सकते हैं।
सब मिर्च नहीं के मारे।
उसके बाद यहाँ पर जो मैंने टमाटर प्याज को जो भी पेस्ट बना के रखा था उस पेस्ट को इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद थोड़ी देर चलाएंगे। यहाँ पर देखिए ये काफ़ी सूखा सूखा दिख रहा है, तो इसमें हम क्या करेंगे, मिक्सर में जो भी इसमें थोड़ा सा बचा है उसमें से थोड़ा पानी ऐड कर लेंगे, पानी को इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद इसको इसी तरह चलाते रहना है, 2 से 3 मिनट तक इसी तरह आपको चलाते रहना है।
मिला।
जैसे ये पानी सोखने लगे तब तक इसको इसी तरह चलाते रहना है, बीच बीच में चलाते रहना, चलाना नहीं छोड़ना, नहीं तो नीचे वो पकड़ने लगेगा। उसके बाद जैसे ये पानी सोख लेगा उसके बाद इसमें 3 से 4 कप इसमें पानी ऐड कर देंगे। उसके बाद इसको पूरी अच्छी तरह से पहले मिक्स कर देंगे।
ढक ढकना।
उसके बाद जैसे इसमें उबाल आना शुरू हो जाएगा, उबाल आना शुरू होने के बाद इसको क्या करेंगे, इसको 2 से 3 मिनट के लिए इसको ढक्कन डाल के छोड़ देंगे।
मिले ले सब ढक दो। ढक दो।
2-3 मिनट के बाद फिर से ढक्कन हटाएंगे। उसके बाद फिर से इसको देखिए यहाँ पर मेरा पानी जितना भी पानी ऐड किया था पूरा सोख लिया है।
मिला दो।
उसके बाद थोड़ा देर चलाने के बाद इसमें थोड़ा और पानी ऐड कर देंगे।
डालो मटर।
पानी ऐड करने के बाद यहाँ पर मैंने 2 कप हरा मटर लिया है। मटर को मैंने पहले से इसको निकाल के बीज निकाल के रखा था, उसको मटर को इसमें ऐड कर देंगे। मटर ऐड करने के बाद इसको पूरी अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स कर देने के बाद ये क्या होगा, जो भी मटर का इसका मटर में जो भी कच्चापन है ये इसको उबलने के लिए इसको 2 से 3 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसी तरह आपको 2 मिनट चलाने के बाद इसको ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाने से क्या होता है, हमारा जो भी मटर है वो ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा।
एक बार चले लो
इसको यहाँ पर मटर पूरे तरह से अच्छे से गल गया।
वाटा दे बापू।
उसके बाद इसमें क्या करेंगे, पानी भी ज़्यादा सोख लिया तो इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि बाद में सालन के लिए कम नहीं होगा। जैसे पानी ऐड करेंगे उसके बाद मैंने जो भी इसमें पनीर रखा था साइड में, वो पनीर को इसमें डाल देंगे।
चला
उसके बाद इसको पूरी अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे।
मिनट।
पूरी अच्छे तरह से मिक्स करने के बाद इसके लिए इसको आप 2 मिनट के लिए ढक्कन डाल के इसको छोड़ देंगे।
हाँ,
2 मिनट पकने के बाद इसका ढक्कन हटाएंगे और इसके बाद इसमें हम काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। उसके बाद इसको मिक्स कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने हरा धनिया का भी टुकड़ा डाल दिया है। यहाँ पर आप धनिया भी डाल सकते हैं, इसमें टेस्ट भी ज़्यादा आएगा। तो यहाँ पर मैंने काली मिर्ची का पाउडर और धनिया भी डाल दिया। उसके बाद थोड़ी देर के लिए इसको मिक्स करेंगे और हमारा ये सालन रेडी हो गया। देखिए मटर पनीर ये हमारा रेडी हो गया, काफ़ी अच्छे से टेस्टी रेडी है। आप इसका टेस्ट भी कर सकते हैं, आप घर पे भी ट्राई कर सकते हैं। काफ़ी इजी तरीके से मैं बताया हूँ, इस तरह से आप भी ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा।
एक मिनट
ये डालने के बाद थोड़े 1 मिनट के लिए ढक्कन डाल के छोड़ देंगे। उसके बाद लास्ट में आपको फिर से 2 मिनट के बाद ढक्कन हटा लेंगे। हटाने के बाद यहाँ पर देखिए हमारा ये सालन रेडी हो चुका है। और यहाँ पर देखिए मेरा यहाँ पर पनीर और मटर का सब्जी यहाँ पर रेडी हो चुका है।
नहीं
काफ़ी टेस्टी सब्जी बना है।
यार,
इस तरह आप भी ट्राई कर सकते हैं घर पे। काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। ये जो पनीर मैं घर पे खुद बनाया हूँ, पनीर का भी वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप कैसे पनीर बनाते हैं घर पर आप वहाँ से भी देख सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। और फेसबुक इंस्टाग्राम का पे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ जाके आप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए काफ़ी सॉफ्ट और नरम सब्जी बनाए रेडी है। मैंने इसमें लाल मिर्ची बहुत कम ऐड किया है क्योंकि लाल मिर्ची मैंने ज़्यादा ऐड नहीं किया। आप अपने हिसाब से अगर आप लाल मिर्ची थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगे तो इसका कलर भी ज़्यादा कलरफुल दिखने में लगेगा। तो यहाँ पर मैंने लाल मिर्ची थोड़ा कम यूज किया है।
पनीर ऊपर करना।
तो इस तरह से आप भी घर पे ट्राई कर सकते हैं।
बनने के बाद एक प्लेट में आप सर्व कर लें। उसके बाद आप यहाँ पर आप टेस्ट भी कर सकते हैं। बहुत अच्छे सब्जी बन के रेडी है। इसको आप चपाती के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। इसको देखिए हमारा ये जो पनीर है काफ़ी सॉफ्ट पनीर है, मैंने खुद घर पे ही बनाया है। काफ़ी अच्छे सॉफ्ट पनीर बन के रेडी है। पनीर की सब्जी और चावल बन के रेडी है। आप इस तरह घर पे भी ट्राई कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा बनेगा।
मतलब।